मैं हमिस्सा यो सोच के रोता रहा कि छोड़ा होता तो देश के लिए कुष्टी मैं गोड़ा क्या होगी फिल्म की शूटिंग लोगेशन कैसा होगा फिल्म का बजट दंगल जिसकी कहानी है उनसे तो आप वाकिफ हैं ही कीता ने गोल जीत कर इंडिया के हर एक नागरी का सर गर्व से उचा कर दिया था तो जैसे वो एक निडर और टेलेंटेड रेसलर हैं वैसे ही उनका सपना है किस देश की हर लड़की औरत जो स्पोर्ट में अपना कैरियर बनाना चाहती है उसे उनके जैसा ही होना चाहिए एक इंटर्वि में भी उन्होंने कहा था के एक वुमन रेसलर को कैसा होना चाहिए उनके जैसा धाकड दंगल टू में यही स्टोरी हो सकती है खो भी क्यू ना गीता ने जो सीख अपने पिताजी से ली है, वो और रेसलेर्स को देना चाहती है नितेश्डी ने ये कहा है, कि ऐसा हो सकता है कि फिल्म में गीता एक मेंटर के रोल में दिखाई दे ऐसा नहीं है कि उन्होंने wrestling छोड़ती है ऐसा बिलकुल नहीं है वो खुद को एक learner मानती है और ये विश्वास रखती है कि उन्हें अभी काफी सीखना है इसलिए उनका schedule packed रहता है और वो अपने diet पर भी पूरा धान देती है लेकिन वो खुद को इतना खुश नसी मानती है कि वो अपनी learnings दूसरों में बाटने से नहीं डरती है उनका ये मानना है कि सब दूसरे देशों में इंडिया को represent करेंगे और देश के लिए medal जीतेंगे तो बस अगर साथ में सीखेंगे तो इसमें देश का ही भला है ये स्टोरी नितेश जी को भी काफी पसंद आई है इसलिए वो दंगल की बनाने में काफी इंट्रस्टेड है मूवी की शूटिंग लोकेशन्स इंटीर की ही होगी लेकिन ट्विस्ट बस ये है कि अगर स्टोरी फोगार्ट सिस्टर के international challenges पर focus करती है तो शायद आउट्डोर शूटिंग के लिए किसी और देश में जाया जाए ये सब कुछ मूवी की स्टोरी लाइन पर depend करता है और लोकेशन्स उसके बाद ही final होगी मूवी की लोकेशन्स रियल होगी और कोई भी studio शूट नहीं होगा फिल्म की डिरेक्टर खुद भी इस फिल्म के लिए काफी excited है तो ऐसे में वो कोई भी कमी नहीं छोड़ना चाहेंगे दंगल 2 का बचट दंगल से जादा ही होगा ऐसा इसलिए क्योंकि मूवी की शूटिंग इंटरनाशनल लोकेशन्स पर हो सकती है अगैन ये मूवी की स्क्रिप्ट पर डिपेंड करता है बस फिल्म के मेकर्स इसे पहले से और भी अच्छा बनाना चाहेंगे हम भी इस सीक्वल के लिए काफी excited है और जाज परदाल करते रहेंगे ताकि आपको up to date रख सकें आज के लिए बस इतना ही ऐसी ही इंट्रस्टिंग खबरों के लिए बॉलीग आट स्टूडियोज को फॉलो करें वीडियो पसंदाया होते लाइक और शेयर करें साथ ही हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद झाल